नमस्कार दोस्तों, मैं संजय मग्गू और एक बार फिर मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा विधानसभा का चुनाव लगभग आ चुका है। हरियाणा के अंदर तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने जा रही है और दूसरी बार नायब सिंह सैनी संभवतः मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं। जो प्री डिक्लेयर था, यानी कि हरियाणा के चुनाव के दौरान जो घोषित किया था देश के गृह मंत्री अमित शाह ने, जिसको आज दोहराया मनोहर लाल जी ने भी, हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल, उन्होंने कहा कि गृह मंत्री की घोषणा थी तो नायब सिंह सैनी है, बाकी संसदीय बोर्ड फैसला करेगा। हालांकि संसदीय बोर्ड की बैठक के अंदर ही और विधायक दल की बैठक में ही नाम तय होता है, लेकिन संभवतः नायब सिंह सैनी आप मान करके चले कि हरियाणा के अगले मुख्यमंत्री एक बार फिर से हैं और दशहरे के दिन उनकी शपथ हो सकती है। नायब सिंह सैनी की जो टीम चुनाव मैदान में थी, आपसे चर्चा में हूं उस वीडियो को लेकर मैं कि 2014 का विधानसभा चुनाव जिसमें कि भारतीय जनता पार्टी 46 सीट जीती थी, 2019 का विधानसभा चुनाव जिसके अंदर भारतीय जनता पार्टी 40 सीट जीती थी, और ये दोनों रिकॉर्ड को तोड़ते हुए अब 2024 में, जबकि 10 साल की एंटी इनकम्बेंसी तमाम बातें थी विपक्ष द्वारा चलाई गई, लेकिन इस सब के बावजूद 48 सीट की मेजोरिटी के साथ बीजेपी सिंगल अपने दम पर सरकार बनाने जा रही है। मैं आपको बताने जा रहा था कि हरियाणा की सरकार के अंदर वो बड़े चेहरे जो नायब सरकार की टीम में शामिल थे, यानी कि नायब सरकार के वजीर थे, बड़े चेहरे थे जो इस चुनाव को जीत नहीं पाए। अगर मैं आपसे बात करूं तो नायब सिंह सैनी सरकार के मुखिया थे, हरियाणा सरकार के मुख्यमंत्री, लाडवा से विधानसभा चुनाव लड़े और वो चुनाव जीत गए लगभग 16,000 से ज़्यादा वोटों के अंतर से। इस विधानसभा के अध्यक्ष थे ज्ञानचंद गुप्ता। ज्ञानचंद गुप्ता अब की बार विधानसभा में नहीं जा पाएंगे। पंचकुला में उनको चंद्रमोहन बिश्नोई ने चुनाव हरा दिया लगभग 1500-1600 वोट से। इसके बाद में नंबर आ जाता है, बड़े मंत्री थे सरकार में कंवरपाल गुर्जर, जगाधरी से। कंवरपाल गुर्जर भी अब की बार आपको विधानसभा में नहीं दिखेंगे। 2014 से 19 की सरकार में वो स्पीकर थे और 2019 से 24 की सरकार में कंवरपाल गुर्जर थे हरियाणा के मंत्री, वजीर, वो इस चुनाव को हार गए। जेपी दलाल हरियाणा के वित्त मंत्री, हरियाणा सरकार के खजाना मंत्री, उससे पहले कृषि मंत्री थे, लोहारू के एमएलए थे। इस चुनाव में लोहारू में वो राजवीर फरेटिया से लगभग 700 वोट से चुनाव हार गए। हरियाणा के परिवहन मंत्री, परिवहन मंत्री हरियाणा के असीम गोयल, अंबाला सिटी से विधायक चौधरी निर्मल सिंह ने उनको चुनाव में हरा दिया बड़े अंतर से, यानी कि ये तीसरे वजीर जो अब विधानसभा में दिखाई नहीं पड़ेंगे। असीम गोयल दो बार के विधायक थे, उनको सर्वश्रेष्ठ विधायक का पुरस्कार भी मिला था पिछले दिनों। विधानसभा से उनको 1 लाख रुपए का चेक भी मिला था। गोलगप्पे भी खिलाए गए थे जो मनोहर लाल और भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने एक साथ खाए थे। खैर, अब असीम गोयल आपको विधानसभा में दिखाई नहीं पड़ेंगे।
अगला नाम आता है तो फिर संजय सिंह, कंवर संजय सिंह खेल मंत्री, इस चुनाव को वो भी हार गए। और संजय सिंह चुनाव हार करके अपनी नूंह विधानसभा सीट में, सोहना के विधायक पहले थे, अब की बार उनकी सीट चेंज की गई, नूंह भेजा गया और नूंह में वो चुनाव हारे, तीसरे स्थान पर रहे। अगला अगर नाम आता है तो फिर जो चुनाव हारने वाले मंत्री हैं वो है राव अभय सिंह, पूर्व नौकरशाह, सेवानिवृत्त नौकरशाह, आईएएस अधिकारी थे, दो बार विधायक बने, आंखों में बड़ा खटकते थे वो राव इंद्रजीत सिंह के, और इस बार इस चुनाव में राव अभय सिंह हार गए, उनको मंजू चौधरी ने चुनाव हरा दिया नांगल चौधरी में। तो ये वो प्रमुख चेहरे हैं जो सरकार के अंदर बड़े पदों पर थे, सरकार के अंदर मंत्री और बड़े पद पर थे, लेकिन चुनाव जीत नहीं पाए। और हालांकि कुछ नेता ऐसे भी थे जिनको चुनाव मैदान में भेजा नहीं गया। सीमा त्रिखा शिक्षा मंत्री, उनको चुनाव नहीं लड़ाया गया। इनके साथ साथ में डॉक्टर बनवारी लाल मंत्री थे, उनको चुनाव नहीं लड़ाया गया। कई ऐसे चेहरे भी थे जो चुनाव मैदान में नहीं थे, लेकिन ये वो चेहरे जो बड़े मंत्री थे और चुनाव हार गए। अगर मैं कहूं तो रिपीट करने वाले अगर नाम आएंगे तो नायब सिंह सैनी मुख्यमंत्री खुद चुनाव जीत गए। इनके साथ में हरियाणा विधानसभा के उपाध्यक्ष रणवीर सिंह गंगवा वो चुनाव जीत गए। मूलचंद शर्मा हरियाणा के उद्योग मंत्री बल्लभगढ़ से अब की बार फिर चुनाव जीत गए, तीसरी बार चुनाव जीत गए। और इनके साथ जो अगला नाम आएगा वो आता है महिपाल ढांडा, जो पानीपत ग्रामीण से कैंडिडेट थे, वो चुनाव जीत गए। यानी कि सरकार की वापसी तो हो रही है, सरकार भारतीय जनता पार्टी की तीसरी बार फिर बनने जा रही है। और अगर मेजोरिटी की बात करें तो मेजोरिटी 2014 और 2019 से बड़ी मिल रही है, लेकिन इसके बावजूद भी सरकार में कई बड़े चेहरे आपको दिखाई नहीं देंगे जो पिछली विधानसभा में थे। तो ये थे हरियाणा के वो बड़े चेहरे जो मैंने आपको नाम गिनाए जो सरकार में नहीं आ पाए, और वो चेहरे जो दूसरी बार, तीसरी बार, चौथी बार विधायक बनकर के फिर सरकार में होंगे। अब जब बात चलेगी सरकार के गठन की तो फिर नज़र रहेगी कि नई सरकार के वजीर कौन होंगे। कमेंट्स बॉक्स में आप जरूर बताएं। जुड़े रहें, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।